आप भी अगर थोड़े से चलते ही थक जाते हैं दोस्तों, आपकी सांस फूलने की समस्या है या फिर आप जैसे सीढ़ियों में चढ़ते हैं, थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़ते ही आप आफने लग जाते हैं, सांस फूलने की समस्या हो जाती है, आप ज़्यादा थकते हैं, तो उसके लिए मैं आपको यहाँ पे एक रामबाण नुस्खा बता रही हूँ दोस्तों। सिर्फ आप सात दिन आजमा कर देखना और इसको आजमाने के बाद है ना आप खुद बोलेंगे कि आपने क्या नुस्खा बताया है। और सात दिन के बाद में आप खुद इतना ज़्यादा अपने आप में महसूस करेंगे दोस्तों, चाहे आप घंटे घंटे भर की मॉर्निंग वॉक इवनिंग वॉक करेंगे ना तो भी आपको सांस फूलने की समस्या बिल्कुल नहीं होने वाली है। तो उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पे बता रही हूँ आपको तुलसी, जो तुलसी होती है ना ये इन सभी समस्याओं से आपको राहत दिलाने वाली होती है। अगर आप तुलसी का सेवन वैसे भी पत्तियां तोड़कर कर लेते हैं ना, रेगुलर तीन से चार पत्ती चबा लेते हैं, तो आपके पता नहीं कितने रोग खत्म होते हैं इससे। लेकिन ऐसा काम आजकल हमने करना छोड़ दिया है क्योंकि घर की चीज़ों की तरफ तो ध्यान बिल्कुल नहीं रहता है। जैसे ही कुछ होता है हम डॉक्टर के पास भग लेते हैं। लेकिन आप आजमा कर देखना मेरे कहने से एक बार इस नुस्खे को। अस्थमा के जो पेशेंट होते हैं ना उनके लिए भी ये नुस्खा जो है लाभकारी है दोस्तों, आजमा सकते हैं, इसका कोई भी नुकसान नहीं होगा आपको। तो यहाँ पे हमने मुट्ठी भर तुलसी की पत्तियां ली हैं, लेकिन आपको इतनी नहीं लेनी है। अगर आप रोजाना बनाकर ले सकते हैं ना इस नुस्खे को तो रोजाना आप बनाकर ले सकते हो दोस्तों। बिल्कुल एक से आधा मिनट में ही ये बनकर तैयार हो जाएगा, आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। मैं यहाँ पे आपको सिर्फ समझा कर बता रही हूँ, आप पूरा वीडियो ध्यान से देखना, उसके बाद में आप बना कर लेना तो आपको बेहद लाभ मिलेगा इस नुस्खे से। सबसे पहले आपको तुलसी की पत्तियां ले लेनी है दोस्तों। इनको लेने के बाद में आप इनको धोकर अच्छे से साफ करें। तुलसी तो आपको पता ही है, हमारे घरों में घर घर में आपको तुलसी मिल जाएगी। और यहाँ पे मैं जो श्यामा तुलसी होती है ना उसका इस्तेमाल कर रही हूँ। रामा तुलसी, श्यामा तुलसी दोनों तरह की तुलसी हमारे घर में रहती है। वैसे तो तुलसी जो होती है बहुत प्रकार की होती है दोस्तों, लेकिन ये दो तुलसी अक्सर घरों में पाई जाती है क्योंकि इन्हीं को घर में ज़्यादा लगाया जाता है। बाकी जो तुलसी होती है वो ओपन एरिया में लगाने के लिए होती है, लेकिन यहाँ पे जो है हम जो घर में रखते हैं एक रामा तुलसी एक श्यामा तुलसी, तो उसमें से भी हमें यहाँ पे श्यामा तुलसी का इस्तेमाल करना है जो डार्क कलर की होती है। एक बिल्कुल हरी होती है वो हमें नहीं लेनी है दोस्तों, उसकी बजाय जो श्यामा तुलसी होती है ना इसमें ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी पाई जाती है दोस्तों। जितनी ये पवित्र होती है ना दोस्तों तुलसी, उतनी ही ये आपकी सेहत के लिए भी अच्छी होती है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है, आप बिंदास कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ पत्तियाँ तुलसी की ले ली है। मैंने इतनी पत्तियाँ ली है कि आप इसको चाहें ना तो कम से कम तीन से चार दिन के लिए बनाकर रख सकते हो, लेकिन अगर आप इसे रोज़ाना बना सकते हैं ना तो रोज़ाना बनाकर इसे ताज़ा ताज़ा लें आप, तो आपको ज़्यादा लाभ मिलेगा। लेकिन बाई चांस अगर आपको रोज़ाना इतना टाइम नहीं है तो आप तीन चार दिन में एक बार एक मिनट लगाकर इसको बनाकर रख लें दोस्तों। इस तरह से इसको आप कूट लें, जितना हो सके आप बारीक कर सके इसको कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं हमने इसको कूट लिया है, एकदम बारीक नहीं हुई है ये।
अब आपको क्या करना है, कूटने के बाद में इतनी लेनी है। एक बार आप देख ले कि चार पांच पत्ती से ये कितनी बन जाती है, बस इतना आपको लेना है इसको। तुलसी जो होती है ना दोस्तों, एंटीऑक्सीडेंट से भरी हुई होती है। तुलसी के अर्क की अगर आप कुछ बूंदे पानी में डालकर पी लेते हैं ना तो आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है इससे। और जैसे बदलते मौसम में किसी भी तरह का संक्रमण, फ्लू वगैरह की शिकायत रहती है, स्वाइन फ्लू, डेंगू, सर्दी जुकाम, मलेरिया जैसी सभी बीमारियों से निजात दिलाती है। तुलसी जो है एंटीबायोटिक का भी काम करती है। इसके सेवन से आपके शरीर में जितने भी हानिकारक तत्व होते हैं ना दोस्तों, बाहर निकल जाते हैं। आप कुछ बूंदे इसकी डालकर पानी में और इसका सेवन करें। और अगर सांस फूलने की समस्या है तो आप इसका सेवन इस तरीके से कीजिए। हमने यहाँ पे इतनी तुलसी ली है कूटकर, चार से पाँच पत्ती, और इसमें मिला लेंगे यहाँ पे एक चम्मच शहद दोस्तों। बस दोनों चीज़ आपकी यहाँ पे एक चम्मच होनी चाहिए। ये आपको अस्थमा और सांस फूलने की जो समस्या है ना दोस्तों, जैसे सीढ़ियों पे चढ़ते समय वॉक के लिए जाते हैं तो, या थोड़ा सा काम करते ही आप थक जाते हैं, सांस फूलने लग जाती है, उसमें आराम दिलाएगी। आप इसका सेवन सुबह सुबह कर लें, इस तरीके से कर सकते हो आप कूट कर, जो तरीका मैंने आपको बताया है। अब इस चम्मच को आप सुबह सुबह ले लें दोस्तों, जैसे चाय पानी वगैरह लेते हैं ना, उससे आधे घंटे पहले आप इसका सेवन कर ले। अब दोस्तों आपको मैं बता देती हूँ हमने ये मेहनत क्यों की है, क्योंकि ऐसा बोलते हैं कि तुलसी की पत्तियों को चबाकर नहीं खाना चाहिए, इसलिए आप इन्हें कूट कर ले सकते हैं। बहुत जन क्या होते हैं, तुलसी की पत्तियों को मुंह में चबाकर खाते हैं, तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। या तो आप तुलसी की पत्तियां तोड़कर उन्हें सीधा ही पानी के साथ निगले तो इतना ज़्यादा आपको फ़ायदा नहीं मिलेगा। जो रेसिपी मैंने आपको बनाकर दिखा दी है ना, इस तरीके से लेना आपको जल्दी राहत मिलेगी। अगर आपको भी सांस फूलने या अस्थमा वगैरह की शिकायत है तो बेहद लाभ मिलेगा इससे, आप आजमा कर देखना। और अगर आपको ये रेमेडी पसंद आती है ना तो प्लीज़ रेमेडी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि ये जो बीमारियां होती है ना, इनसे सभी परेशान हैं दोस्तों। आजकल का जो खान पान है, जीवन शैली है, वो ऐसी हो गई है कि बिल्कुल जैसे ध्यान देना छोड़ ही दिया है अपनी तरफ। तो जैसे हमारे घरों में ये फ्री की दवाइयाँ हैं, छोटे-छोटे नुस्खे हैं, ये सभी के काम आने वाले हैं। अब दोस्तों आप बोलेंगे तुलसी आपने ज़्यादा कूट कर रखी है, तो हाँ, इसलिए कि आप इसको फ्रीज में रखकर तीन से चार दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि आप सीधी पत्तियां खाएंगे ना तो उतना फ़ायदा नहीं मिलता और किसी किसी को टाइम भी नहीं होता है कि रोज़ाना इस तरह से बनाकर खाए। तो एक बार बनाकर आप फ्रीज में रख ले, रोज़ाना थोड़ा सा इसका मिश्रण ले तुलसी का और शहद मिलाए और आप सुबह सुबह खाली पेट खा ले, तीन चार दिन के लिए एक बार बनाकर रख ले। तो ये जो रेसिपी है बहुत ही आसान है दोस्तों, आप आजमा सकते हो, बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। और अगर आपको आज की रेमेडी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ रेमेडी को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।